Hello friends, welcome to study dimag se। आप सभी का आपका अपने YouTube चैनल study dimag se पर बहुत बहुत स्वागत है। सभी बच्चे जल्दी से लाइव आ जाइए, फिर स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। आज आप लोग सोच रहे होंगे क्या स्पेशल है इस क्लास में, तो आज की जो क्लास आपकी स्पेशल इसलिए है क्योंकि आज की क्लास में हम जानेंगे सभी राज्यों के राजकीय पशुओं के बारे में, क्योंकि आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि किस राज्य का राजकीय पशु कौन है, ठीक है। तो इन्हीं से रिलेटेड जो आपके क्वेश्चन एग्जाम में बनते हैं वही क्वेश्चंस आपके लिए लेकर के आए हैं हम लोग, ताकि आपके एग्जाम की तैयारी बेस्ट ऑफ बेस्ट हो सके। कोई भी क्वेश्चन, एक भी क्वेश्चन ऐसा ना हो जो आपके एग्जाम में आए तो आप उसे स्किप करें, ठीक है। तो इसके लिए आप बने रहिए study dimag se के साथ, देखते रहिए, पढ़ते रहिए और करते रहिए study dimag se। चलिए इस क्लास को पहले शेयर कर दीजिए, फिर स्टार्ट करेंगे क्लास। सभी बच्चे, जो बच्चे भी यहाँ पर लाइव आ चुके हैं वो सभी अदर बच्चों के साथ, जो आपके और भी फ्रेंड हैं, जो स्टूडेंट हैं, जो बच्चे इस क्लास को लेना चाहते हैं, जो भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ऑल Competitive Exams के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्लास है। सो जल्दी से इस क्लास को शेयर कर दीजिए, सभी दोस्तों को बुला लीजिए, फिर स्टार्ट करेंगे क्लास को। और जिन बच्चों को पीडीएफ चाहिए वो लोग टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, study dimag se सर्च कर लीजिए, यहाँ पर आपको पीडीएफ भी मिल जाएगी। और ये जो क्लास है ये इंग्लिश और हिंदी दोनों ही लैंग्वेज में है, तो आप सभी बच्चों के साथ इस क्लास को ज़रूर शेयर कीजिए जो बच्चे भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जिन्हें इस क्लास की ज़रूरत है, ठीक है, उन तक इस वीडियो को पहुंचाइए। आजकल क्योंकि कोचिंग नहीं खुल रही हैं, बहुत से बच्चे कोचिंग नहीं जा पा रहे हैं और किताबें भी जिनके पास नहीं है, तो उन तक इस वीडियो को पहुंचाइए। इस वीडियो के जरिए वो अपने एग्जाम की तैयारी अच्छे से कर सकते हैं। एग्जाम बहुत नज़दीक है, पढ़ाई पर फोकस कीजिए एंड स्टार्ट करते हैं क्लास। तो I hope कि आप सभी ने शेयर कर दिया होगा। तो चलिए क्लास अटैम्प्ट करते हैं। सारे क्वेश्चन अटैम्प्ट कीजिएगा और अगर आपको क्लास अच्छी लगे तो फिर लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि जब नेक्स्ट वीडियो आएगी तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। वैसे तो डेली शाम को सात बजे यहाँ पर क्लास होती है, ठीक है, तो आपको नोटिफिकेशन भी मिल जाए, इसके लिए आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को। एंड चलिए फर्स्ट क्वेश्चन आ चुका है, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। क्वेश्चन है, उड़ीसा का राजकीय पशु कौन है? ऑप्शन नंबर ए घोड़ा, ऑप्शन नंबर बी हाथी, ऑप्शन नंबर सी हिरण and option number D chinkara. अगर आपको मालूम है राइट आंसर तो कमेंट बॉक्स खोलिए, कमेंट करिए और बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। जीके स्पेशल, आज की क्लास बहुत स्पेशल है, बिल्कुल भी स्किप ना करें और किसी को भी अनजान ना रखें। सभी बच्चों के साथ इसे शेयर कीजिए और सभी के साथ मिल करके आज की क्लास अटेम्प्ट कीजिए, क्योंकि आज आपको बहुत अच्छा लगने वाला है, बहुत मज़ा आने वाला है इस क्लास में। सारे क्वेश्चन बहुत ही अच्छे अच्छे हैं और मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सभी आंसर, हर एक क्वेश्चन का आंसर यहाँ पर दे पाएंगे। सारे ही क्वेश्चन पशु से रिलेटेड हैं कि किस राज्य का कौन सा राजकीय पशु है, ठीक है, तो इसी से रिलेटेड है। तो मुझे उम्मीद है आप बहुत इंजॉय करेंगे आज की क्लास को। Who is the state animal of Orissa? A, B, C या फिर ऑप्शन डी, जल्दी सिलेक्ट करके बताइए।
जिन बच्चों ने ऑप्शन नंबर बी एलिफेंट को सिलेक्ट किया है उनका बिल्कुल राइट आंसर हो चुका है, हाथी बताने वालों का, ठीक है। उड़ीसा का राजकीय पशु हाथी, बिल्कुल राइट आंसर हो चुका है। चलिए क्वेश्चन नंबर टू देखिए और बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन है उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु कौन है? ऑप्शन नंबर ए बारहसिंघा, ऑप्शन नंबर बी नीलगिरी तन्न, ऑप्शन नंबर सी हाथी एंड ऑप्शन नंबर डी नील गाय। अगर आप जानते हैं राइट आंसर तो सिलेक्ट कर लीजिए कौन सा वाला राइट आंसर होगा। Who is the state animal of Uttar Pradesh? Option A B C D, जो आपको राइट लगे उसे आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए ताकि आपका आंसर हमें पता चल सके कि आपकी जो तैयारी चल रही है किस लेवल की चल रही है। इतना ही नहीं, आपको अपने आप को परखना है। आइए क्लास में और अपने आप को परखिए, देखिए, जानिए कि आपको कितनी और तैयारी करने की ज़रूरत है और कितना आपने तैयारी कर रखी है, ठीक है। तो एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो डेली एक सेट लगाया कीजिए, साथ में डेली शाम को सात बजे आकर के यहाँ आंसर देने की कोशिश किया कीजिए। और अगर नहीं मालूम है आंसर तो यहाँ तो आपको तुरंत को तुरंत आंसर भी पता चल जाएंगे, जिससे कि आपको सारी चीज़ें याद हो जाएंगी। Very good, option number A बताने वालों का बिल्कुल राइट आंसर हो चुका है, बारह सिंगा बताने वालों का बिल्कुल सही उत्तर हो चुका है। चलिए question number two sorry three देखते हैं। थर्ड क्वेश्चन पर आ चुके हैं और बता दीजिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। बिहार का राजकीय पशु आपसे पूछा है और ऑप्शन है आपके सामने। ऑप्शन ए कह रहा है गौर, ऑप्शन नंबर बी है हिरण, ऑप्शन नंबर सी है हाथी और ऑप्शन नंबर डी है शेर। बताइए बिहार का राजकीय पशु कौन है? Who is the animal sorry who is the state animal of Bihar? Gaur, हिरण, elephant and lion. Right answer comment box में कमेंट कर दीजिए जल्दी से। ऑप्शन ए बताने वालों का हो चुका है बिल्कुल राइट आंसर, बिल्कुल सही कहा आपने। ऑप्शन ए जो लोग सिलेक्ट कर रहे हैं उनका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन ए बताने वालों का होता है बिल्कुल राइट आंसर। चलिए वेरी गुड, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे और बताएंगे इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। क्वेश्चन नंबर फोर आ चुका है और बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। क्वेश्चन है आंध्र प्रदेश का राजकीय पशु कौन है? ऑप्शन नंबर ए सफेद मोर, ऑप्शन नंबर बी काली बत्तख, ऑप्शन नंबर सी सफेद बत, सफेद बत्तख है ये, ठीक है, आधा ही लिखा है, आधा कट गया है, सफेद बत्तख। ऑप्शन नंबर डी है सफेद हाथी। ए बी सी या फिर ऑप्शन डी। चलिए सी को हम करते हैं स्किप, ओके। चलिए अब बताइए ऑप्शन ए बी या फिर डी सिलेक्ट करिए, राइट आंसर क्या होगा? सभी के आंसर आ जाने चाहिए। सी नहीं है, ए है, बी है या फिर डी है। बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। आंध्र प्रदेश का राजकीय पशु सफेद मोर, काली बत्तख, सफेद हाथी, ए बी सी या फिर ऑप्शन डी। बिल्कुल, तो जो बच्चे यहाँ पर सिलेक्ट कर रहे हैं काली आ, काली बत्तख, उनका हो जाएगा बिल्कुल right answer. Option number A sorry B बताने वालों का बिल्कुल सही उत्तर हो चुका है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव देखेंगे और बताएंगे इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। क्वेश्चन है कर्नाटक का राजकीय पशु।
Who is the state animal of Karnataka? Option number A lion, option number B elephant, option number C fox and option number D है टाइगर। शेर, हाथी, लोमड़ी, बाघ, बताइए कौन है कर्नाटक का राजकीय पशु? जो बच्चे यहाँ पर सिलेक्ट कर रहे हैं ऑप्शन नंबर बी उनका हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर। ऑप्शन बी बताने वालों का, हाथी बताने वालों का, एलिफेंट बताने वालों का बिल्कुल राइट आंसर है। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं, बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन है केरल का राजकीय पशु बताइए। Who is the state animal of Kerala? Option number A बिल्ली, option number B fishing cat, option number option D बताने वालों का हो चुका है बिल्कुल राइट आंसर। जिन बच्चों ने यहाँ पर एलिफेंट हाथी को सिलेक्ट किया है उनका बिल्कुल राइट आंसर हो चुका है ऑप्शन डी बताने वालों का। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन देखेंगे और बताएंगे इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। क्वेश्चन है मध्य प्रदेश का राजकीय पशु कौन है? Who is the state animal of Madhya Pradesh? Option number A fox, option number B fishing cat, option number D sorry C deer and option number D lion. Four option आप सभी के स्क्रीन पर जल्दी सिलेक्ट कर लीजिए। राइट आंसर कौन सा होगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। मध्य प्रदेश का राजकीय पशु लोमड़ी, option number B fishing cat, option number C हिरण एंड ऑप्शन नंबर डी शेर। तो जिन बच्चों ने सिलेक्ट किया है ऑप्शन नंबर सी को उनका हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर। ऑप्शन सी बताने वालों का बिल्कुल राइट आंसर हो चुका है। जिन बच्चों ने यहाँ पर सी को सिलेक्ट किया है बिल्कुल राइट आंसर है आपका। चलिए क्वेश्चन नंबर एट देखिए और बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन है राजस्थान का राजकीय पशु कौन है? राजस्थान का राजकीय पशु आपसे पूछ लिया है, मुझे उम्मीद है आप सभी आंसर कर पाएंगे। जल्दी बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। Who is the state animal of Rajasthan? जल्दी सिलेक्ट करके बता दीजिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। सभी बच्चे जल्दी जल्दी सिलेक्ट कीजिए। राजस्थान का राजकीय पशु ऊंट, बाघ, मोर, चिंकारा। तो जिन बच्चों ने यहाँ पर सिलेक्ट किया है चिंकारा ऑप्शन नंबर डी को, उनका हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर। चिंकारा बताने वालों का बिल्कुल सही उत्तर हो चुका है। ऐसे ही देखते रहिए, पढ़ते रहिए और करते रहिए study dimag se. अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन है पश्चिम बंगाल का राजकीय पशु कौन है? Option number A fishing cat, option number B शेर, ऑप्शन नंबर सी बड़ी गिलहरी और ऑप्शन नंबर डी है नीलगाय। सिलेक्ट करिए राइट आंसर और कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए क्या होगा इसका सही उत्तर। Who is the state animal of West Bengal? A, B, C या फिर ऑप्शन डी। जल्दी सिलेक्ट करिए और बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। जो बच्चे यहाँ पर सिलेक्ट कर रहे हैं fishing cat option number A, उनका हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर। ऑप्शन ए बताने वालों बिल्कुल सही उत्तर हो चुका है आपका। चलिए अगला क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर देने की कोशिश कीजिए। क्वेश्चन है नागालैंड का राजकीय पशु कौन है? ऑप्शन नंबर ए हरा कबूतर, ऑप्शन नंबर बी तोता, ऑप्शन नंबर सी पहाड़ी मैना या ऑप्शन नंबर डी मिथुन। ए बी सी या फिर option D. Question number ten, Nagaland का राजकीय पशु। Who is the state animal of Nagaland?
जिन बच्चों ने यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी को सिलेक्ट किया है उन लोगों का बिल्कुल राइट आंसर। जल्दी जल्दी सिलेक्ट किया कीजिए आंसर, थोड़ा जल्दी कीजिए, क्वेश्चन पढ़िए और फटाक से आंसर लगाइए। क्वेश्चन है महाराष्ट्र का राष्ट्रीय पशु, सॉरी राजकीय पशु, ठीक है, ये राजकीय पशु होगा, राष्ट्रीय नहीं। महाराष्ट्र का राजकीय पशु आपको बताना है। बताइए राइट आंसर क्या होगा? नेशनल नहीं, यहाँ पर आपका होगा स्टेट। ओके, चलिए बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। Who is the state animal of Maharashtra? चार ऑप्शन आप सभी के सामने हैं, जल्दी सिलेक्ट करिए और बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। Fishing cat, option number B शेर, ऑप्शन नंबर सी गिलहरी, बड़ी गिलहरी, ऑप्शन नंबर डी नील गाय। जल्दी जल्दी सिलेक्ट करिए और बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। जिन बच्चों ने यहाँ पर सिलेक्ट किया है ऑप्शन नंबर सी को, उनका हो चुका है बिल्कुल राइट आंसर, बड़ी गिलहरी बताने वालों का। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। गुजरात का राष्ट्रीय पशु कौन है? गुजरात का राष्ट्रीय सॉरी राजकीय पशु कौन है? यहाँ भी आपका ये थोड़ा मिस्टेक हो गया है, ठीक है, राजकीय होगा ये, स्टेट बताना है आपको। Who is the state animal of Gujarat? चारों ऑप्शन देखिए, जल्दी सिलेक्ट करिए और बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। सभी के आंसर आ जाने चाहिए, जल्दी सिलेक्ट कर लीजिए। गुजरात का राष्ट्रीय पशु, बिल्कुल शेर बताने वालों का हो चुका है बिल्कुल right answer. Option number A जो लोग सिलेक्ट कर रहे हैं उनका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। क्वेश्चन है हरियाणा का राजकीय पशु कौन है? इस बार कोई मिस्टेक नहीं है, बिल्कुल सही क्वेश्चन है। चारों ऑप्शन देख लीजिए और बता दीजिए राइट आंसर क्या होगा। Who is the state animal of Haryana? Option number A nilgai, option number B sheep, option number C horse and option number D elephant. नीलगाय, भेड़, घोड़ा, हाथी। बताइए जल्दी राइट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, सभी के आंसर आने चाहिए, जल्दी बताइए हरियाणा का राजकीय पशु। जिन बच्चों ने ऑप्शन ए सिलेक्ट किया है उन लोगों का बिल्कुल राइट आंसर हो चुका है। ऑप्शन ए नीलगाय बताने वालों का बिल्कुल सही उत्तर हो चुका है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। सेम सारे क्वेश्चन हैं, बस आपके राज्य चेंज हो रहे हैं और थोड़ा पशु का नाम चेंज हो रहा है। इस बार आपसे पंजाब का पूछ लिया है, तो बताइए पंजाब का राष्ट्रीय पशु कौन है? तेंदुआ, option number A, option number B है गौर, ऑप्शन नंबर सी है चिंकारा, ऑप्शन नंबर डी है कस्तूरी मृग। बताइए राइट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आप सभी के सामने आ चुका है। पंजाब का राजकीय पशु आपसे पूछ लिया है। Who is the state animal of Punjab? जिन बच्चों ने यहाँ पर सिलेक्ट किया है चारों में से ऑप्शन नंबर सी को, चिंकारा को, उनका हो चुका है बिल्कुल right answer. Option C chinkara बताने वालों बिल्कुल सही उत्तर हो चुका है आपका। जिन्हें नहीं याद है वो लोग याद कर लीजिए।
एग्जाम में क्वेश्चन आया तो वहां पर गलती नहीं चलेगी, ठीक है। चलिए बताइए अगला क्वेश्चन, हिमाचल प्रदेश का राजकीय पशु बताइए कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर ए तेंदुआ, ऑप्शन नंबर बी कस्तूरी मृग, ऑप्शन नंबर सी लाल पांडा, ऑप्शन नंबर सी हाथी। बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। हिमाचल प्रदेश का राजकीय पशु जल्दी सिलेक्ट करके बताइए। Who is the state animal of Himachal Pradesh. जिन बच्चों ने यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया है ऑप्शन नंबर बी को, उनका हो चुका है बिल्कुल राइट आंसर। ऑप्शन बी बताने वालों का, कस्तूरी मृग बताने वालों का बिल्कुल राइट आंसर हो चुका है। हिमाचल प्रदेश का राजकीय पशु है कस्तूरी मृग। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन आप सभी के सामने। बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन है त्रिपुरा का राजकीय पशु, सिलेक्ट करिए कौन सा होगा राइट आंसर। त्रिपुरा का राजकीय पशु आपसे पूछ लिया है, जल्दी बता दीजिए क्या होगा right answer. Who is the state animal of Tripura, जल्दी सिलेक्ट करिए और बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। Option number A fishing cat, option number B fierce langur, option number C gaur and option number D nilgai. A B C D Tripura का राजकीय पशु जल्दी बताइए। बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी बताने वालों का हो चुका है बिल्कुल सही उत्तर बी, जो लोग सिलेक्ट कर रहे हैं बिल्कुल राइट आंसर है उनका, बी बताने वालों का। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन है सिक्किम का राजकीय पशु कौन है? Option number A mithun, option number B चितकबरा तेंदुआ, ऑप्शन नंबर सी लाल पांडा और ऑप्शन नंबर डी है बड़ी गिलहरी। बताइए जल्दी, who is the state animal of Sikkim? A B C या फिर ऑप्शन डी, बताइए कौन सा राइट आंसर होगा। सिक्किम का राजकीय पशु लाल पांडा, ऑप्शन नंबर सी बताने वालों का बिल्कुल राइट आंसर होगा। रेड पांडा बताने वालों का ऑप्शन नंबर सी सिलेक्ट करने वालों का हो चुका है बिल्कुल राइट आंसर। बिल्कुल देखते रहिए, पढ़ते रहिए और करते रहिए, study dimag se बने रहिए हमारे साथ। अटेम्प्ट कर लीजिए सारे क्वेश्चंस और याद कर लीजिए ताकि आपके एग्जाम में कोई भी गलती ना हो। एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो बिल्कुल बेस्ट तरीके से होनी चाहिए। चलिए तो इसी बात पे कितनी बेस्ट है आपकी तैयारी जानते हैं ये मेघालय के राजकीय पशु से। बताइए सभी के आंसर आने चाहिए, राजकीय पशु मेघालय का कौन है? ऑप्शन नंबर ए मिथुन, ऑप्शन नंबर बी हाथी, ऑप्शन नंबर सी जंगली भैंसा, ऑप्शन नंबर डी चितकबरा तेंदुआ। बताइए अब देख लीजिए यहीं पर कितनी है आपकी तैयारी, जल्दी सेलेक्ट करिए मेघालय का राजकीय पशु बताइए। बिल्कुल तो जो बच्चे यहाँ पर सिलेक्ट कर रहे हैं ऑप्शन नंबर ए को उनका गलत है, जो सिलेक्ट करेंगे बी को उनका भी गलत, सी वालों का भी गलत, यानी राइट किसका हुआ? डी बताने वालों का। ऑप्शन डी जिन्होंने किया है सिलेक्ट उनका हो चुका है बिल्कुल राइट आंसर। चितकबरा तेंदुआ ऑप्शन डी बिल्कुल राइट आंसर है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, गोवा का राजकीय पशु सिलेक्ट कर लीजिए जल्दी से। बताइए गोवा का राजकीय पशु कौन है?
Who is the state animal of Goa? बताइए जल्दी सिलेक्ट करके राइट आंसर क्या होगा। बटरफ्लाई फिश, फिशिंग कैट, जल्दी जल्दी सिलेक्ट करिए। Fires langur, option number D gaur, A B C या फिर ऑप्शन डी। क्या लगता है आपको गोवा का राजकीय पशु कौन है? गोवा का राजकीय पशु जिस नाम से स्टेट का नाम स्टार्ट होता है उसी नाम से वहां का पशु भी है, यानी कि गौर। बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी बताने वालों का बिल्कुल राइट आंसर हो चुका है। ठीक है, गौर बताने वालों का बिल्कुल सही उत्तर। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, छत्तीसगढ़ का राजकीय पशु कौन है? Who is the state animal of Chhattisgarh? जल्दी बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। छत्तीसगढ़ का राजकीय पशु आपसे पूछा है, जल्दी बता दीजिए, सभी के आंसर आ जाने चाहिए। साथ में अगर आप चाहते हैं टॉपिक पढ़ना, हिस्ट्री जिन्हें पढ़नी है, पॉलिटी जिन्हें पढ़नी है, डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहां से टॉपिक देख लीजिए, पूरी पूरी वीडियो आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में जा करके। और सिर्फ हिस्ट्री और पॉलिटी नहीं पढ़ाई जा रही है, अगर आप नए हैं, जो हमारे साथ काफ़ी टाइम से जुड़े हुए हैं उन्हें तो मालूम ही है, लेकिन जो नए बच्चे जुड़े हैं वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन क्लिक कर लीजिए। और साथ में मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर आपको एग्ज़ाम की तैयारी पूरी तरह से कराई जा रही है। ठीक है, study dimag se आपको सारे ही टॉपिक उपलब्ध करा रहे हैं, सारे ही सब्जेक्ट यहाँ पर मिल जाएंगे। आप डिस्क्रिप्शन में जा करके देखिए, हिस्ट्री पढ़नी है हिस्ट्री पढ़िए, पॉलिटी पढ़नी है पॉलिटी पढ़िए, मैथ पढ़ना है मैथ पढ़िए, रीजनिंग पढ़िए, साइंस पढ़िए, कंप्यूटर पढ़िए, इंग्लिश पढ़िए, सारे सब्जेक्ट आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। ठीक है, तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, तैयारी कीजिए अच्छे से। चलिए, तो जिन बच्चों ने यहाँ पर बताया है जंगली पशु, उनका वो बिल्कुल राइट आंसर हो चुका है। ऑप्शन नंबर ए सिलेक्ट करने वालों का बिल्कुल राइट आंसर है। चलिए आज का हमारा आखिरी क्वेश्चन है, फिर मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। नेक्स्ट क्लास कब होगी? कल शाम को सात बजे। डेली शाम को सात बजे की क्लास होती है, तो कल शाम को सात बजे होगी आपकी अगली क्लास, और अगली क्लास के लिए तैयार रहिएगा। तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, और साथ में ये वीडियो अभी अपलोड हो जाएगी, तो फिलहाल तो अभी लाइव चल रही है, लेकिन जब अपलोड हो जाए तो एक बार और इस वीडियो को देखिएगा, जिससे कि आपको अच्छी तरह से याद हो जाए और दोबारा आप कभी इसे भूल ना पाएँ। ठीक है, तो जब भी कोई चीज़ पढ़िए तो ऐसे पढ़िए कि कभी ना भूलिए। चलिए बताइए झारखंड का राजकीय पशु कौन है? इस क्वेश्चन का आंसर दे दीजिए, फिर उसके बाद क्लास होती है ख़त्म। फिर जब आपको टाइम मिले तो आप एक बार और इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। चलिए बताइए झारखंड का राजकीय पशु, Who is the state animal of Jharkhand? Select करिए, राइट आंसर क्या होगा? Option number A fox, option number B fishing cat, option number C deer and option number D lion. क्या लगता है आपको राइट आंसर कौन सा होगा? झारखंड का राजकीय पशु।
सिलेक्ट करिए जल्दी से इस क्वेश्चन का राइट आंसर। झारखंड का राजकीय पशु कौन है? और जैसा कि 20 क्वेश्चन के आंसर मैं आपको दे चुकी हूँ और ये 21वें क्वेश्चन का आंसर मैं आपको नहीं दूंगी, इसके लिए आपको वेट करना पड़ेगा कल तक का। तब तक के लिए छानबीन कीजिए, याद कीजिए और बताइए झारखंड का राजकीय पशु कौन है। फिर देखते हैं कल कितने बच्चों ने आंसर सही दिया और कितने बच्चों ने गलत। ठीक है, चलिए तो झारखंड का आंसर यहाँ पर दे दीजिए। साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और साथ में टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ से आप पीडीएफ ले सकते हैं या नीचे साइड आप जा कर के डिस्क्रिप्शन में वीडियो भी देख सकते हैं जहाँ आपको फेस टू फेस क्लासेस मिल जाएंगी और आप उन क्लासेस को ले सकते हैं। ठीक है, so thank you so much, आप इतने टाइम तक हमारे साथ बने रहे। फिर देखते रहिए, पढ़ते रहिए, करते रहिए study dimag se. मिलेंगे कल शाम को सात बजे। Thank you so much.